फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं and that is how to trade, how to do intraday trading. Friends, जब भी हम लोग intraday trading करते हैं, भले ही वो निफ्टी में हो, बैंक निफ्टी में हो, या फिर उनके ऑप्शंस में हो, या फिर कोई स्टॉक में हो, तो there should be the perfect entry exit method. अगर आप सही जगह पे एंट्री करोगे तो at that time your stop loss will become very small, at the same time your target can be achievable. तो यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि आप एक सही जगह पे एंट्री करो। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं कि intraday trading में कौन-कौन से फैक्टर को आपको ध्यान रखना पड़ेगा, हम लोग कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे निफ्टी के चार्ट में आ चुके हैं। This is the five minute time frame. तो सबसे पहले हम लोगों को अब देखो कि जब भी हम लोग कोई एनालिसिस करते हैं, हम लोगों को ट्रेडिंग करना होता है, तो हम लोग जब चार्ट को देखते हैं तो चार्ट में क्या होता है, तो मैंने अब पहले भी इस वीडियो में आपको पहले भी बताया हुआ है कि चार्ट में आप लोग जब देखते हो तो there are the candle stick, और कैंडल स्टिक में क्या होता है ना कि there are the buyer and sellers जो प्राइस को ऊपर या नीचे लेके चले जाते हैं, जिनमें भी ज़्यादा एग्रेसिव होता है अकॉर्डिंग टू दैट प्राइस ऊपर नीचे होती है। लेकिन जब हम एट द स्टार्टिंग चार्ट में देखते हैं तो हमें कौन सी तीन चीज़ें प्रोमिनेंटली दिखती है। So first is the price, second is the time, और एक होता है वॉल्यूम। तो इन तीन चीज़ों का बहुत इंपॉर्टेंस है। तो सबसे प्राइमरीली जो फैक्टर इंपॉर्टेंट होता है वो होता है प्राइस। प्राइस को अगर, अगर आप ध्यान रखोगे तो आपको कोई भी इंडिकेटर यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, प्राइस ही आपको खुद होके बताता है कि कब क्या करना चाहिए। अब कोई भी प्राइस आपको कैसे जज करोगे कि यहाँ पे आपको बाय करना है या सेल करना है, तो हम लोगों को देखना होगा कि प्राइस के मतलब जो भी पर्टिकुलर स्क्रिप्ट आप देख रहे हो वो निफ्टी फिफ्टी हो या फिर कोई स्टॉक हो, रिलायंस हो या बजाज फाइनेंस हो या फिर टीसीएस हो, तो ये जो कोई पर्टिकुलर स्क्रिप्ट है वो पर्टिकुलर प्राइस पे कहाँ पे एक्शन ले रही है, कैसे रिएक्ट करती है। तो कभी भी मार्केट में प्राइस कम ज़्यादा क्यों होता है, because there are the supply and demand zone. जब भी कोई प्राइस सप्लाई के ऊपर आती है तो वहाँ से वो रिएक्ट होती है। अगर आप यहाँ पे आप सिंपली देखोगे तो इस जगह पे मार्केट नीचे आया, यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ से ऊपर गया, फिर जैसे ही इस प्राइस पॉइंट पे आया तो देयर वाज अ डिमांड, तो डिमांड की वजह से निफ्टी ऊपर चला गया था, फिर से यहाँ पे डिमांड जोन में आया, फिर से वो रिएक्ट होके ऊपर चला गया। तो बेसिकली अगर आप इस सप्लाई और डिमांड जोन को अच्छे से मार्क करना सीख गए तो there will be the possibility कि आप सही जगह पे एंट्री कर सकोगे। एट द सेम टाइम जब भी हम लोगों को चार्ट को ब्लैंक दिखते हैं तो हम लोग यहाँ पे कभी समझ नहीं पाएंगे कहाँ एंट्री करना है, कहाँ एग्जिट करना है। तो वहाँ पे आप लोगों को लेवल ड्रॉ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आज के इस वीडियो में मैं सिखाऊंगा कि हम लोग लेवल कैसे ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखो, दो तीन प्रकार के लेवल होते हैं। इस लेवल को अगर मार्क करेंगे तो हम लोगों ने देखा कि एक लेवल थी सेवनटीन थाउजेंड वन हंड्रेड नाइन्टी सेवन या टू हंड्रेड के आसपास। तो जैसे ही मार्केट यहाँ पे आया तो रिएक्ट हुआ। नेक्स्ट टाइम जैसे ही वहाँ पे आया फिर से एक ग्रीन कैंडल बनी, मतलब हमारा मेरा ब्लैक कलर यानी बुलिश कैंडल यानी ग्रीन कैंडल है, तो यहाँ से कंटिन्यू अप साइड गया। <clears throat> तो अब हम लोगों को देखना है कि ये पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे हमने हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क की, लेवल मार्क की हुए, और ये हॉरिजॉन्टल लाइन हम लोगों को एक पर्टिकुलर प्राइस जो है वो आपको शो कर रही है। एट द सेम टाइम यहाँ पे हम लोग ट्रेंड लाइन भी मार्क कर सकते हैं। ट्रेंड लाइन मार्क करने के बहुत सारे, मतलब वहाँ पे बहुत सारे लॉजिक्स होते हैं, एट द सेम टाइम उसके रूल भी होते हैं। कुछ लोग जो शेडोज होती है उनके ऊपर करते हैं, कुछ लोग बॉडीज़ के ऊपर कहते हैं। There are the different theories, कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। बट मैं आपको एक बता रहा हूँ कि अगर आप लोगों ने एक ट्रेंड लाइन बना ली, ठीक है, कि जैसे कि हम लोग यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनाते हैं सिंपल, कि मतलब ऐसे ही मैं बना रहा हूँ कि एक ट्रेंड लाइन मैंने बनाया। अब देखो जैसे ही एक ट्रेंड लाइन हम लोग बनाते हैं तो एक सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, ट्रेंड लाइन जब हम बनाते हैं तो एक ट्रेंड लाइन जैसे मैंने यहाँ पे बना लिया, तो आपने जैसे टाइम फ्रेम यूज़ किया, five minute time frame use कर रहे हो तो आपकी ट्रेंड लाइन वहाँ पे है। जैसे ही आपने टाइम फ्रेम चेंज किया, अगर कोई ten minute time frame use करता है तो शायद यहाँ पे आपकी ट्रेंड लाइन वहाँ पे अलग बन जाएगी। फिफ्टीन मिनट करेगा, थर्टी मिनट करेगा, तो अलग-अलग टाइम फ्रेम पे वो पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन बननी ही चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। At the same time trend line एक थोड़ा सा कहते हैं लोग कि डायनामिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जैसा काम करते हैं, हाँ करते भी, ऐसा नहीं है, but at the same time क्या होता है ना कि जैसे हम लोग ट्रेंड लाइन बनाते हैं तो ट्रेंड लाइन कोई एक पर्टिकुलर जो प्राइस है उसको शो नहीं करती है। तो यहाँ पे देखो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, थर्ड टाइम फिर हम ले ये दो पॉइंट लेके अगर हम लोगों ने ट्रेंड लाइन मार्क की हुई है, ठीक है, तो इन दोनों को, तो थर्ड पॉइंट जैसे यहाँ पे आया तो 17,275 ये प्राइस है, वो प्राइस शो कर रहा है, बट जो स्ट्रेंथ है सप्लाई और डिमांड में ये वो यहाँ पे शो नहीं करती है। और जैसे टाइम फ्रेम चेंज करोगे तो ट्रेंड लाइन उतने अच्छे से काम भी नहीं करती है। तो अलग-अलग हो सकता है, अगर आप थ्री मिनट का चार्ट देखते हो तो कोई और टाइम, अ, ट्रेंड लाइन बन जाएगी, कोई टेन मिनट्स का बनाएगा तो शायद वो ट्रेंड लाइन नहीं बनेगी, अलग ट्रेंड लाइन बनेगी। सो ये प्रोस्पेक्टिव हमेशा रहेगा। तो इसीलिए जब ट्रेंड लाइन जब हम ड्रॉ करते हैं तो बहुत सारे कन्फ्यूजन होते हैं, तो बहुत सारे रूल्स आपको फॉलो करने होते हैं, बहुत सारा ऑब्जर्वेशन चाहिए, तभी जाके आप ट्रेंड लाइन यूज़ कर सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ट्रेंड लाइन मार्केट में काम नहीं करती, but I am saying that कि हॉरिजॉन्टल लेवल जितने अच्छे से काम करते हैं उतने अच्छे से ट्रेंड लाइन शायद नहीं करती हो, और वो थोड़ा सा मुश्किल भी है, हार्ड भी है। इसीलिए हॉरिजॉन्टल लेवल्स को ड्रॉ करना आसान भी है and we can take a trade on that. अगर हॉरिजॉन्टल लेवल आपने मार्क की हुई है तो basically supply and demand theory से आप बहुत अच्छे से ट्रेड कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ कि आप लोग ये लेवल्स कैसे ड्रॉ, अपने Telegram CHANNEL, अगर आप हमारे Telegram CHANNEL पे तो आप लोग देखते होंगे कि डेली सुबह मैं कुछ लेवल्स मार्क करके निफ्टी में हमेशा देता हूँ, और ये आज से नहीं कई सालों से मैं दे रहा हूँ, and particular this levels are working very fine. तो इस लेवल्स को भी आप ड्रॉ करके रखोगे आपके चार्ट के ऊपर तो बहुत अच्छे से ट्रेड बन सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं वो कंप्लीट लेवल्स कैसे बनाना है, कैसे देखना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा।
अब देखते हैं सबसे पहले, तो सबसे पहले ये जो हमने लेवल्स मार्क की इनको मिटा देते हैं। नाउ अब जैसे हम लोग निफ्टी में अगर कोई ट्रेंड लाइन बनानी है तो निफ्टी एक इंडेक्स है, बैंक निफ्टी एक इंडेक्स है, तो हम लोग जब भी कोई लेवल बनाते हैं ना तो हम लोगों ने टाइम फ्रेम जो बना लेना है फिफ्टीन मिनट्स का। अगर हम लोग जो लेवल ड्रॉ कर रहे हैं वो intraday trading के लिए कल के लिए करना है तो हम लोगों ने टाइम फ्रेम जो यूज़ करना है वो फिफ्टीन मिनट का करना है। एट द सेम टाइम अगर आप लेवल अगर स्विंग ट्रेडिंग के लिए कर रहे हो तो आप डेली का टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हो। सिंपल लॉजिक है, क्योंकि स्विंग ट्रेडिंग करना है तो आपका जो प्रोस्पेक्टिव रहेगा वो पाँच छः दिन, आठ दिन, दस दिन के लिए रहेगा, तो आप डेली के कैंडल स्टिक यूज़ करो। But if you want to do intraday at that time you have to use the fifteen minute time frame. अब चलो देखते हैं कि हम लोग ये जो कल का मतलब लास्ट ट्रेडिंग सेशन है इसको अवॉइड करते हैं और इसको देखते हैं कि अगर हम लोगों को कुछ लेवल ड्रॉ करनी होती तो हम लोग कैसे करते। अब देखो सिंपली कुछ रूल्स होते हैं, अगर आप सिर्फ इसके ऊपर आईज मतलब आपने अगर व्यू भी देख लिया ना तो आपको चीज़ें समझ में आएगी कि कैसे हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखो मैं सबसे पहले एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेता हूँ, इसका कलर चेंज कर लेते हैं। अब देखो ये ये पहले का ट्रेडिंग सेशन था, अभी हमें उसके नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए ट्रेड करना है। अब आप देखो कि यहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे मार्केट ने रिवर्स लिया है, यहाँ से मार्केट ने यू टर्न लिया है, यहाँ पे आके क्लोजिंग हुई। और एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ये भी चीज़ आपने अच्छे से याद रखना कि जब भी मार्केट क्लोजिंग प्राइसेस और ओपनिंग प्राइसेस जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो अगर इस सेशन में आपका यहाँ पे मार्केट ने यहाँ से रिवर्स लिया है, फिर यहाँ से रिवर्स लिया है, अब देखो यहाँ से यू टर्न लिया था, यहाँ से यू टर्न लिया था, ऑलमोस्ट एक दिन पहले यहाँ पे भी मार्केट ने क्लोज किया था, आप ये भी देख सकते हो। सिंपल, जस्ट मिनट, हाँ यहाँ पे भी क्लोजिंग हुई थी तो यहाँ पे भी मार्केट ने आके रिएक्शन दी थी, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन कुछ दो दिन में कंटिन्यू एक दो तीन चार फाइव टाइम्स यहाँ पे ये रिएक्शन हुई है, ठीक है। यहाँ पे फोर टू फाइव टाइम्स मार्केट ने रिएक्ट किया हुआ है, तो हम लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल बन जाएगी, हम लोग इसको इग्नोर नहीं कर सकते। अब इसी थियरी के साथ मैं आगे कुछ लेवल्स ड्रॉ करता हूँ, आप देखो कैसे काम करती है, ठीक है। तो सिंपल हम लोग एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेते हैं और हम लोग देखते हैं। अब आपको क्या करना है, जब भी लेवल ड्रॉ करोगे ना तो मैक्सिमम पॉइंट जो कनेक्ट होने चाहिए उसको याद रखना है। अब देखो प्रोमिनेंटली आपको दिख रहा है, अब कभी भी याद रखना है, अपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस का अगर वीडियो नहीं देखा हुआ है तो आप ज़रूर जाके देखिए, उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आई बटन में भी आपको मिल जाएगा। तो मतलब कोई भी लेवल के ऊपर कैसे ट्रेड करना है मैंने बहुत अच्छे से वहाँ पे एक्सप्लेन किया, आप ज़रूर देखना, आपको बहुत अच्छे से वो ट्रेड मिल सकते हैं। अब देखो मैं सिंपल क्या करता हूँ, ऐसे एक लेवल ड्रॉ करना है जिससे मैक्सिमम लाइन वहाँ पे ये जितने भी पॉइंट्स वो कनेक्ट हो जाए। अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, जैसे ही मैं थोड़ा सा बड़ा करके आपको दिखाता हूँ, मतलब ये चीज़ें आपको समझ में आए।
ठीक है, अब देखते हैं कि हम लोगों ने एक लेवल ड्रॉ की। अब यहाँ पे है ना, ऐसे लेवल ड्रॉ करनी है कि मैक्सिमम पॉइंट अटैच हो, but at the same time आपको कुछ चीज़ें दिख रही होगी, तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी थिकनेस थोड़ी कम कर देंगे और ये जो नीचे का जोन है ना, इसको भी मार्क कर लेंगे। ठीक है, मतलब ये जो दो लाइन हमने बनाई, this should be considered as a support on the previous day. अगर मार्केट इसके नीचे रहता है तो maybe it will work as a resistance, और ऊपर ऊपर के यहाँ पे प्राइस एक्शन दिखाता है, ऊपर की तरफ जाता है, तो may it will work as a support. ठीक है, अब ये एक लेवल हो गया। अगर मार्केट इसके नीचे चला जाता है तो मुझे इसके नीचे भी लेवल चाहिए, सिंपल। अगर मुझे इसके नीचे लेवल चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, इसके नीचे निफ्टी ने कहीं ट्रेड किया हुआ है, नहीं किया हुआ है, तो आपको सीधा सीधा चार्ट को मिनिमाइज करना है और पीछे देखना है कि इस लेवल के नीचे कहाँ पे मार्केट ने यू टर्न लिया हुआ है। ठीक है, अब ये बहुत ज़रूरी है। अब, अब देखो, और एक चीज़ मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट एक की फैक्टर है जो बता रहा हूँ, <clears throat> हम लोगों को इस लेवल को सिर्फ ड्रॉ नहीं करना है, हम लोगों को इस लेवल के ऊपर ट्रेडिंग भी करनी है। तो जनरली आप जब भी कोई लेवल ड्रॉ करोगे, इसमें एटलीस्ट दो लेवल के बीच में जो डिस्टेंस ऊपर या नीचे 50 पॉइंट का तो भी रहना चाहिए, उसमें ज़बरदस्ती नहीं करना है। मतलब क्या होगा, कभी कभी ट्वेंटी ट्वेंटी पॉइंट्स पे ट्रेड बनेंगे, तो ट्वेंटी ट्वेंटी पॉइंट्स पे लेवल बनेगी, तो आप वहाँ पे ट्रेड ही नहीं कर सकते। दो कैंडल बनते बनते तो 15 पॉइंट चला जाएगा, 5 पॉइंट के लिए तो ट्रेड करने वाले हो, तो उनके दो लाइन के बीच का डिस्टेंस कम से कम 50 पॉइंट्स तो भी होना चाहिए, 50 60 70 ऐसा रहना चाहिए। अब देखो, इस लेवल के नीचे अगर मैं प्रीवियस जोन में जाके देखता हूँ तो मुझे प्रोमिनेंटली, अब, अब किसी को लगेगा ये भी एक लेवल है, ठीक है, अगर आपको लगता है कि यहाँ से भी सपोर्ट ले सकता है तो हम लोग इसको ज़रूर मार्क करेंगे, लेकिन करना क्या है, इसको कलर चेंज करो या फिर उसको थिकनेस कम कर दो। मतलब आपका जो व्यू है आपको समझ में आना चाहिए, हाँ it should be work as a minor support. मतलब यहाँ अगर नीचे आता है तो शायद यहाँ पे भी, मतलब एक कैंडल यहाँ नीचे क्लोज होगी तो मुझे इसके पहले एंट्री नहीं लेना है, क्योंकि ये भी एक टाइम यहाँ पे देखो यहाँ से रिवर्स हुआ है, यहाँ पे भी एक फिफ्टीन मिनट की रेड कैंडल बनी थी, मतलब मार्केट जब बुलिश था यहाँ पे रुका था, एट द सेम टाइम यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया था, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, जब मार्केट ऊपर गया फिर नीचे आया फिर, तो ये भी एक लेवल इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी आप ड्रॉ कर सकते हो, but it should be considered as a minor support. अगर ऊपर से नीचे आता है तो it should be considered as a minor support. तो इसको हम इस तरह से ड्रॉ करके चलते हैं। ठीक है, फिर से हम लोग ग्रीन कलर ले लेते हैं और देखते हैं इसके नीचे अगर मार्केट आया तो कौन सी लेवल आपको प्रोमिनेंटली दिख रही है। देखो मैं यहाँ से देखता हूँ तो सिंपल मुझे एक लेवल यहाँ पे मिलेगी। ठीक है, I can draw this level, ये एक लेवल इंपॉर्टेंट हो जाएगी। सिंपली अगर मैं इसे ड्रॉ करूँ तो इसको आराम से बनाना है, मतलब सब पॉइंट्स यहाँ पे एडजस्ट हो जाए। ठीक है, तो एक लेवल इंपॉर्टेंट बनेगी और ये इसको मार्क करने के लिए मैं और एक छोटी सी लाइन बना देता हूँ, मतलब एक कंप्लीट जोन बन जाएगा हमारा। और उसके नीचे चले जाते हैं तो सिंपल हम लोगों को ये जो है देखो यहाँ से गैप अप ओपनिंग हुई थी और यही सपोर्ट लेके मार्केट काफ़ी ऊपर गया था, तो we can't ignore this particular level, तो हम लोग इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं।
ठीक है। अब देखो हमारे पास ऑलमोस्ट थ्री जो इंपॉर्टेंट तीन लेवल है नीचे की वो आ चुकी है। उसके बाद में अगर अपर जोन में चले जाते हैं तो हमें वहाँ पे भी लेवल ड्रॉ करनी पड़ेगी, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग, सिंपल, इसके लिए आपको जो भी कलर चेंज करना है आप कर सकते हो। अब देखो मार्केट क्या हुआ था, मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ये, फिर से यहाँ पे आते हैं। अब देखो कंटिन्यू मार्केट तीन दिन से इसी जोन में काम कर रहा है। तो जो लास्ट टाइम का ट्रेडिंग सेशन था उसमें हम देख सकते हैं कि मार्केट ने यहाँ से रिवर्स ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, यहाँ पे क्लोजिंग दी। तो सबसे पहले ये लेवल ड्रॉ कर लो, ठीक है। This should be considered as a important resistance. अगर मार्केट ओपन हुआ, जो भी हुआ, जो जैसे भी होता है, तो it should be work as a important resistance, क्योंकि क्लोजिंग प्राइस है, क्लोजिंग प्राइस को हमेशा याद रखना। और यहाँ पे भी आपको रिएक्शन दिखेगी। अब उसके बाद में इसके ऊपर चले जाते हैं तो एक जोन आपको प्रोमिनेंटली दिखेगा, ये वाला, ठीक है। यहाँ पे मार्केट अच्छा फॉल हुआ था, यहीं पे रुका था और काफ़ी देर तक, मतलब ऑलमोस्ट एक बजे से तीन साढ़े तीन बजे तक, मतलब ढाई घंटा यहाँ पे ट्रेड किया था। नेक्स्ट डे फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, फिर नीचे आया और यहाँ ओपनिंग होके नीचे गिर गया था। This should be considered as a important level. फिर अपने चार्ट को थोड़ा सा छोटा करते हैं और देखते हैं कि देखो अब ये जब ड्रॉ किया तो एक छोटी सी लेवल छूट गई, तो हम लोग इसको स्मॉल एक लेवल बना देते हैं, ठीक है, मतलब ये भी पॉइंट कवर हो जाए। उसके बाद में अगर हम चलते हैं तो इसके ऊपर कौन सी लेवल होगी, सिंपल सिंपल। अब देखो seventeen thousand three hundred seventy nine three eighty से सीधा सीधा जो लेवल बनती है ये लेवल बनती है, ठीक है। इसका थिकनेस और हमने बढ़ा दिया है तो ऑलमोस्ट ऑल लाइन जो है वो लेवल से वो टच हो रहे हैं। तो यही से मार्केट ने, मतलब हमारे पास क्या हो गया ना, कंप्लीट जो अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए हमारे पास एक लेवल्स क्रिएट हो गए कि मार्केट कैसे काम कर सकता है, ठीक है। अब देखते हैं कि ये हमने जो लेवल्स ड्रॉ की हुई है इसको मार्केट ने कैसे रिएक्शन दिया। अब देखो क्या हुआ है, नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में हम लोग इसको फाइव मिनट का कन्वर्ट कर लेते हैं फॉर द अंडरस्टैंडिंग पर्पज। ये हमारी सब लेवल्स हैं। अब देखो जैसे ही मार्केट ओपन हुआ यहाँ पे रिजेक्शन लिया, ऑब्वियसली पहले पाँच मिनट तो हम लोग कोई ट्रेड नहीं करेंगे, सीधी सीधी बहुत बड़ी एक रेड कैंडल बन गई और मार्केट कंटिन्यू नीचे आ गया। अब हमें पता है कि ये हमारी लेवल है तो यहाँ हम लोगों को ट्रेड नहीं करना है, ठीक है। अब फिर से यहाँ पे एक रेड कलर की कैंडल बनी जो बेरिश कैंडल है। हम आप कैंडल स्टिक का भी वीडियो देख लो, मतलब आपको समझ में आएगी बेरिश और बुलिश कैंडल क्या होती है। सिर्फ रेड कलर है मतलब वो बेरिश है, ग्रीन कलर है मतलब बुलिश है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। कौन सी स्ट्रॉन्ग बुलिश है, स्ट्रॉन्ग बेरिश है, उसको समझने के लिए बहुत पहले मैंने एक कैंडल स्टिक का वीडियो डाला हुआ है, आप सर्च करोगे कैंडल स्टिक का, उसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में, वो ज़रूर देखना। आपको सही में intraday trading इतनी आसान हो जाएगी, आप मतलब आप बिलीव नहीं करोगे, ठीक है। अब देखो सिंपल सिंपल क्या हुआ ना, नेक्स्ट फाइव मिनट के कैंडल ने भी इस लेवल के नीचे क्लोज कर दिया। अब यहाँ पे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं या नहीं, दैट विल बी क्वेश्चनेबल। देखो अब यहाँ पे हम लोगों ने ये जो लेवल है ये माइनर कंसिडर की थी। अगर इतनी बड़ी फाइव मिनट की कैंडल रेड बनती है नेक्स्ट कैंडल में तो बेरिश सेंटिमेंट तो है ही। तो यहाँ पे हम लोग अगर कोई ट्रेड लेते हैं सिंपल इस जगह पे, जैसे इस कैंडल की क्लोजिंग हो गई फिर नेक्स्ट कैंडल नीचे जाएगी तो हम लोग यहाँ पे ट्रेड करेंगे। हमारा जो एसएल रहेगा इस ग्रीन लाइन के थोड़ा सा ऊपर हम इसका एसएल लगा देंगे।
और ये जो लेवल है इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। इस लेवल पे क्या होता है वो हमें मार्क करना पड़ेगा, क्योंकि हमें बेरिश सेंटीमेंट दिख रहा है तो मार्केट यहाँ तक भी जा सकता है, बट उसकी कोई गारंटी नहीं, यहाँ से रिवर्स भी हो सकता है। अगर मार्केट यहाँ से रिवर्स होता है, देखो कॉन्सेप्ट क्या होता है ना ट्रेडिंग एंड, मतलब जब ट्रेड करते हैं ये हमें बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा कि हम लोग एक कलर ले लेते हैं दूसरा। देखो यहाँ पे हम लोगों ने ट्रेड लिया है, तो ट्रेड लेने के बाद मार्केट यहाँ पे आया, तो यहाँ से लेके फिर से इस जगह पे जाके रेजिस्टेंस लेके, मतलब ये रिटेस्ट होगा और फिर ये नीचे गिर गिरेगा, शायद ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पे आप वेट करो कि यहाँ से ये रिवर्स होके नीचे आके रिटेस्ट जब मिलेगी ना, then we will enter here for the sell, अगर यहाँ पे कोई सेलिंग साइड का ट्रेड मिलता है तो। बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको हमेशा रिटेस्ट मिले ही। क्या होता है कभी कभी ये रिटेस्ट नहीं होगा, ये सीधा सीधा गिर जाएगा। तो यू हैव टू डिसाइड कि आपको रिटेस्ट के लिए वेट करना है या फिर आपको डायरेक्ट एंट्री करना है। अगर आप डायरेक्ट एंट्री करते हो तो आपका ये एसएल जो है रहेगा इस लेवल पे वो इंटैक्ट रहेगा। अगर ये रिवर्स होता है इस जगह से तो आप लोग यहाँ पे कंटिन्यू रहोगे और फिर कोई बियरिश सेंटीमेंट बनता है तो then continue with your trade, कोई दिक्कत की बात नहीं। और एसएल होता है तो कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि जब आप रिस्क लेते हो तो रिस्क छोटी सी है, क्योंकि इतनी रिस्क जाएगी लेकिन आपको टारगेट मिलेगा तो बहुत बड़ा टारगेट मिलेगा। That is the important key factor कि आपकी रिस्क कम होनी चाहिए, रिवॉर्ड बड़ा होना चाहिए। मतलब आप आपकी रिस्क रिवॉर्ड का भी वीडियो मैंने डाला हुआ है, आप देखो कि अगर आप one is to three, one is to four में काम करते हो तो आप थर्टी परसेंट टाइम भी करेक्ट होते हो ना, तो भी आप लॉसेस नहीं कर सकते। इतना सिंपल कॉन्सेप्ट है रिस्क रिवॉर्ड का। अगर इसको आप नहीं मतलब यूज़ करोगे ना तो बहुत बेकार है। और देखो बहुत से लोग पिवोट पॉइंट भी यूज़ करते हैं as a support and resistance, बहुत मतलब सस्ते सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, बहुत ही सिंपल है, बहुत लोग यूज़ करते हैं। आपको करना है तो आप कर सकते हो, but I am telling you such type of levels are working more effective and मतलब बहुत अच्छे से काम करते हैं पिवोट से भी ज़्यादा, ठीक है। तो जैसे ही हम लोगों ने यहाँ पे एंट्री ले लिया, जैसे फाइव मिनट की कैंडल आई, यहाँ पे फिर से एक ये ग्रीन कैंडल तो बनेगी क्योंकि हम लोगों ने लेवल मार्क किए, तो ये तो एक्सपेक्टेड है, तो यहाँ डरना मत। अब देखना कि क्या होता है, फिर इस कैंडल ने फिर से इसी जगह पे क्लोज किया और नेक्स्ट फिर से रेड कैंडल बनी और there is a continuous fall. तो आप यहाँ तक रुकोगे जब तक आपको आपका टारगेट नहीं मिल जाता। तो आप देख सकते हो यहाँ से कितना टारगेट बड़ा हो जाएगा और आपकी रिस्क कितनी छोटी थी। तो जनरली हम लोग जो ऑप्शन बायर है वो यहाँ पे एट द मनी का ऑप्शन बाय कर सकते हैं, इन द मनी का, और जो ऑप्शन सेलर है वो कोई तो भी ओ टी एम का सेवन टू फिफ्टी या सेवन थ्री हंड्रेड यहाँ का कॉल सेल कर दो, they will get the good profit along with the very less risk. So in this way you can basically take a trade. अब आप देखो कि हमारा जो पॉइंट था, अब यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस है हमने जो मार्क किए हुए हैं, ठीक है, इस पे कैसे ट्रेड करना है, कैसे मार्केट रिएक्ट करता है, ये आप स्टॉक में भी कर सकते हो, आप बैंक निफ्टी में कर, इंडेक्स में भी कर सकते हो, कोई भी चीज़ में कर सकते हो। बट याद रखना कि जहाँ जो लिक्विड स्टॉक है अच्छे, उसमें सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बहुत अच्छे से काम करते हैं। अब यहाँ पे देखो कि यहाँ पे हमेशा क्या होता है ना, जब भी कोई सपोर्ट पे आता है मार्केट, या अब यहाँ तो सीधा सीधा ऊपर चला गया, नहीं तो बहुत बार यहाँ आके यहाँ पे एक जोन बनाता है फिर ड्रॉप होता है, या फिर नीचे आके एक जोन बनाता है फिर ड्रॉप होता है। तो ये जो रिटेस्ट होता है कभी, तो ये जो कॉन्सेप्ट है ना कि पर्टिकुलर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे कैसे ट्रेड करना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो एक मैंने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का जो वीडियो बनाया उसमें पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है ए टू जेड, आपको कोई और वीडियो देखने का काम भी नहीं पड़ेगा। वो आप अगर सीख जाओगे ना, मैं चैलेंज देता हूँ, आप intraday trading में कोई भी लेवल के ऊपर गलत ट्रेडिंग कभी भी नहीं करोगे, ठीक है। बट होता क्या है ना, हम लोग क्या करते हैं ना, इसी लेवल के ऊपर जनरली एक इंपॉर्टेंट लेवल होती है, जैसे यहाँ पे हम लोग यहाँ रिएक्ट हो जाते हैं बहुत जल्दी हम लोग, और यहीं पे मार्केट है ना ऐसे जोन बनाता है। जैसे अब देखो यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट लेवल है तो ऐसी candle time pass time pass तीन चार कैंडल ऊपर नीचे बनाएगा, और हम लोग कभी लगेगा हमें बाय है, कभी लगेगा सेल है, कभी बाय है, कभी सेल है। अब खुद ही देख लो, जैसे ही इंपॉर्टेंट लेवल है, हम लोगों को पहले से पता है ये जोन है, यहाँ पे हम लोगों को जल्दी रिएक्ट नहीं होना है। देखो यहाँ पे आया, सपोर्ट लेने की कोशिश की, दो बुलिश कैंडल बनी, फिर से एक रेड कैंडल बनी, हमें लगा पॉजिटिव है, फिर वो निगेटिव बना, फिर पॉजिटिव बना, फिर निगेटिव बना। तो उस वजह से हमारे बहुत सारे स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट हो जाते हैं। और मार्केट में जो लोग होते हैं ना कि एक तो बायर होते हैं, एक सेलर होते हैं और एक ऑडियंस होते हैं, तो जो भी इंपॉर्टेंट लेवल होती है तब वहाँ पे हम लोग रिएक्ट हो जाते हैं। ये ऑपरेटर लोगों को भी पता है, बड़े लोगों को भी, इंस्टीट्यूशनल प्लेयर को भी पता है, इसीलिए वो सपोर्ट रेजिस्टेंस पे ऐसा जोन क्रिएट करते हैं कि आपको सारा कंफ्यूजन करेंगे, बाय करवाएंगे, सेल करवाएंगे, आपको लॉसेस करवा देंगे। तो प्राइस एक्शन की जो थियरी है ना वो बहुत सही लगाना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं आपको इंसिस्ट करता हूँ कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का वीडियो ज़रूर देखिए और उसी अकॉर्डिंग आप ट्रेड करिए, नहीं तो फिर आपको ये लेवल बनाना तो मैंने सिखा दिया, लेवल तो आप बना लोगे, लेकिन लेवल बनाने के बाद भी वहाँ पे ट्रेड कैसे करना, that is the important aspect, वो उस वीडियो में मैंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। एट द सेम टाइम अभी जो लेवल ड्रॉ की है ना, अब मैं इस लेवल को जनरली बहुत कम मिनट कुछ सेकंडों में बना लेता हूँ अगले ट्रेडिंग सेशन के लिए अगर मुझे बनाना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट मैंने सब बताए हुए अकॉर्डिंग टू आप इसमें प्ले आउट कर सकते हो। बट आप देखो कि मैं जो लेवल ड्रॉ करता हूँ ना, मैं पिछले पाँच साल से ज़्यादा हो गया मैं लेवल के ऊपर मतलब level drawing कर रहा हूँ, तो ऑब्वियसली है उसके ऊपर जो आंखें ऐसी बैठ गई हुई है कि बहुत जल्दी से समझ में आता है कि कहाँ पे क्या करना है। स्टार्टिंग के जब आप स्टार्ट करोगे थोड़ा सा आपको तकलीफ होगी, दिक्कत जाएगी, बट धीरे धीरे जैसे आप प्रैक्टिस करोगे तो आप खुद सीख जाओगे कोई भी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, कोई भी पर्टिकुलर लेवल जो होती है इंपॉर्टेंट कैसे मार्क करना है, और आप खुद ओके ट्रेडिंग कर सकते हो। And I am telling you, जब से मैंने लेवल स्टार्ट मतलब ड्राइंग करना शुरू किया और ट्रेडिंग शुरू की, उसके बहुत अच्छे इम्पैक्ट मिले। एक्चुअली intraday ट्रेडिंग में विदाउट लेवल्स ट्रेडिंग करना मैं सिंपल कहूँगा, these are the harsh word, but उसे बेवकूफ़ी कहते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, लेवल भी ड्रॉ करते हैं, मतलब प्राइस को भी इंपॉर्टेंट देते हैं, जो कहते हैं ना प्राइस इज अ गॉड, तो हम प्राइस को भी इंपॉर्टेंट देते हैं। प्राइस अगर नीचे इसके ब्रेकडाउन हो गया तो we are going to sell. At the same time we are using the price action कि रिटेस्ट हो रहा है, कैसे जोन बना रहा है, तो वो वीडियो में सबको सब समझ में आ जाएगा। Then we are taking a trade. 100% मैं बता रहा हूँ, आप लोग intraday ट्रेडिंग में बहुत आसानी से ट्रेड कर सकते हो अगर इन सब चीज़ों का आपने ख्याल रखा और अच्छे से ध्यान रखा तो। तो फ्रेंड्स होपफुली ये वीडियो आपको बहुत काम में आएगा। एट द सेम टाइम आपको कोई भी कंफ्यूजन हो तो you can write down in the comment section. At the same time आप मुझे ज़रूर बताओ आपका फीडबैक क्या है, और आप लोग ऑलरेडी पहले से लेवल ट्रेडिंग करते हो या कौन सी प्राइस एक्शन की थियरी यूज़ करते हो, ट्रेंड लाइन यूज़ करते हो, तो आपके उसके बारे में क्या राय है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। और आपके और जैसे अभी ये होता है कि हम लोग यहाँ पे ट्रेडिंग कर रहे हैं इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर, तो हम लोग सिर्फ प्राइस एक्शन और कैंडल स्टिक को देखते हैं, बट अगर आपको इसको कंफर्मेशन चाहिए तो we can check the data. तो data analysis is the important part in the Nifty and bank Nifty. कोई भी इंडेक्स में जब ट्रेड करते हैं तो डेटा देखना बहुत ज़रूरी है। How we can do the analysis of the option chain, at the same time OI कैसे चेक करें, कैसे डेटा चेक करें, डेटा निगेटिव होता है पॉजिटिव, ये सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करूंगा। अगर if you want that particular video how to analyse the market direction, so आप जो कमेंट सेक्शन है उसमें आप लिख सकते हो कि डेटा एनालिसिस या फिर ऑप्शन चेन, ऑप्शन चेन करके आप कमेंट करोगे तो वो जल्दी ही आपको वीडियो मिल जाएगा how to read the option chain and option data and to know the market direction. So thank you friend for listening the video. Thank you again.